क्वेश्ट नमबर 6 is convert the following ratio in percentage, ratio दिया उसको क्या करना हम लोगो percentage में convert करना है, first ratio is 37 is to 500, 37 ratio 500, कैसे कि देखो 37 ratio 500 is equal to 37 divided by 500, अब देखो 500 को 100 में convert करना है, 500 को 100 में convert करना है, तो क्या करोगे, 5 से divide, तो अकर 500 में divide के है 5 से 37 भी करना पड़ेगा, तो 37 divided by 5 काया, तो answer क्या है 7.4 और 500 divided by 5 काया, तो answer क्या है 100, देखो 37 को 5 से divide क्या, तो answer क्या है 7.4 और 500 को 5 से डिवाइड के तो answer क्या है या 100 तो 7.4 upon 100 means 7.4 percentage समझ मैं ना उसके बाद 5 upon 8 5 upon 8 is equal to 5 upon 8 into 100 हम लोग जो percentage निकालने तो हम लोग क्या करते जो भी total उसमें से जितने मिले उसको 100 से multiply करते now 5 into 100, 500 divided by 8 जब 500 को 8 से डिवाइड करते तो answer will be 62.5 क्या answer रहेगा 62.5 मतलब 5 out of 8 अगर तुम लोग 8 में से 5 माफ मिले तो कितने मिले 62.5 now 22 upon 30 22 upon 30 is equal to 22 upon 30 into 100 या आप लोग 100 से उसके percentage में convert करने तो 100 से multiply करना होगा 22 upon 100, 22 upon 100 divided by 30 0, 0 cancel 7 से इसको divide क्या 220 को क्या क्या है या पर sorry 3 से या पर divide क्या तो answer आया 73.33 देखो 3721 एक बचेगा या पर again 339 फिर एक बचा 339 वापस से बचा 39 वापस से बचा 39 तो answer क्या है 73.33 आया समझ में 5 upon 16 is equal to 5 upon 16 into 100 16 बचेगा 16 16 से 100 को divide क्या तो answer आया 6.25 देखो 16 6 जा 96 कितने बचेगे 4 4 बचेगे तो उसके उपर 0 ले तो हुआ 40 16 जा 32 फिर 40 में से 32 गया तो कितने बचेगे 8 वापस 0 ले तो हुआ 80 16 5 जा 80 तो answer 6.25 फिर 6.25 से 5 को multiply क्या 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 6.25 से 5 को multiply क्या तो answer क्या है 16 out of 16 means 31.5 % 5 को आपस 15 मतलब 31.5 % 144 divided by 1200 144 divided by 200 is equal to 145 divided by 200 into 100 00 cancel 144 divided by 12 140 पर 12 12 12 12 144 12 का स्क्वेर का है 144 तो अंसर का है 12% मतलब 144 आउट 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 फेल हंडेड इस इकल तो 12% समझ में आया के राइड डाउन क्वेस्टिन अबर 7 इस राइड रेशा आप फर्स कॉंटिटी दू सेकंड कॉंटिटी इन रिडियूस फर्म फर्स कॉंटिटी का से क्या करना है रिडियूस फर्म में लिखना है फॉस्ट इस 1024 MB एन 1.2 GB एक MB में एक GB में एक MB बड़ा होता है कि GB बड़ा होता है GB बड़ा होता है MB क्या होता है छोटा होता है राइड तो 1024 MB मेंस 1 GB राइड मोगा यूस कर थे नो तुम लोगों पता होगा 1024 MB मेंस 1 GB तो राइड राइण वहां पर 1024 MB इस इक इक प्रतिकन हनगा एल तो वन जिबी अपॉन 1.2 GB तो वन अपवान वन पोरन पोरन तु इस इक राइए Kindern हरें shortcut User से 10 से multiply किया तो यहाँ पर भी 10 से multiply किया so 10 upon 12 2 5s हा 2 6s हा क्या answer है 5 upon 6 that is 5 ratio 6 क्या answer है 5 ratio 6 next 17 rupees and 20 rupees 25 rupees 60 पैसे देखो यहाँ पर 17 rupees है और यहाँ पर 25 rupees 60 पैसे भी है अगर यह खाली rupees होते है तो उम लोग direct लिख सकते है यहाँ फिर खाली पैसे भी हो direct लिख सकते है लेकिन rupees और पैसे दोनों में उसको क्या करना पड़ेगा lowest क्या है पैसे और रूपी में पैसे तो पैसे में convert करो rupees 70 is equal to 17 into 100 is equal to 1700 पैसे because 1 rupees is equal to 100 पैसे तो 17 की कितने होगे 1700 rupees 25 and 60 पैसे is equal to 25 to 100 plus 60 that is 2560 पैसे कितने होगे 2560 पैसे ratio of 1700 पैसे to 2560 पैसे 17 divided by 2560 जिरू तो क्या क्या बचा 170 divided by 256 जब डिवाइड का तो सक्सें लोग lowest में जाएंगे 85 into 2 120 into 2 क्या अंसर आया 85 into 2 128 into 2 2 to cancel again 85 and 128 अब 85 और 128 दोनों equitable में नहीं आते 85 और 128 दोनों equitable में नहीं आते तो lowest reduce में इसका क्या होगा 85 ratio 128 clear now 5 dozen and 120 units क्या दिया है 5 dozen and 120 units 1 dozen equal to how many units 1 dozen में कितनी unit होथे 12 very good 1 dozen is equal to 12 units तो 5 dozen के कैसे find दर होगे 5 into 12 very good 5 into 12 60 units कितनी units होगे 60 units so ratio of 60 units to 120 units क्या ratio है 60 units to 120 units so 60 upon 120 zero zero cancel 6 बन जा 6 तू जा so what is answer 1 upon 2 तो ratio क्या है 1 ratio 2 easy है exercise में ऐसे दमनों ने किया है see now next sum is 4 square meter and 800 square centimeter क्या दिया है 4 square meter दिया है और 800 square centimeter तो meter को centimeter में क्या करना पड़ेगा convert करना पड़ेगा 4 square meter या याद रखना so 4 meter square is equal to square meter में तो वह हुआ है meter is equal to 4 into 10,000 centimeter square 10,000 centimeter square because 1 meter is equal to 100 centimeter 1 meter is equal to 100 centimeter लेकिन यहापे meter square है तो 100 का भी square किया तो कितना हुआ 10,000 centimeter square so 4 into 10,000 centimeter square so 4,000 and 40,000 centimeter square ratio of 40,000 centimeter square to 800 square sorry centimeter square 0,0 cancel 8,1 जा 8 8,5 जा 40 1 बचा तो answer जा 50 divided by 1 क्या answer था है 50 divided by 1 that is 50 ratio 1 क्या होँ फाइनल असर 50 ratio 1 next 1.5 kg and 2500 gram 1.5 kg and 2500 gram छोटे के वादे ग्राम की kg gram छोटे वादे इसलिए kg को gram में convert करना है so 1 kg is equal to 1000 gram therefore 1.5 kg मतलब 1000 plus 500 gram 1000 plus 500 total कितने होगे 1500 gram 1.5 kg means 1500 gram so ratio of 1500 to 2500 1500 to 2500 is equal to 1500 divided by 2500 500 answer is 3 अपोन 5 क्या answer है 3 अपोन 5 so ratio क्या है 3 ratio 5 ratio 3 ratio 5 understood everyone write down fast